आप देख रहे हैं Alpha Defense, Alpha Defense हिंदी में आपका स्वागत है और Germany उस चीज को endorse कर रहा है इस वीडियो के दारान हम लोग समझने की कोशिश करेंगे कि Euro Drone क्या है साथ ही ये भी समझने की कोशिश करेंगे कि इसमें Observer Status का मतलब क्या है Euro Drone Program basically एक European Program है जहाँ पर Medium Altitude Long Endurance Drone बनाने की कोशिश की जा रही है यहाँ पर आइडिया है कि German Air Force, Italian Air Force, French Air Force और Spanish Air Force के लिए इस सिस्टम को बनाया जाए और इस प्रोग्राम में जो Companies involved हैं वो है Airbus, DASO Aviation और Leonardo इस प्रोग्राम को लेकर France की तरफ से भारत को Observer Status देने की बात कही गई थी और अब Germany की तरफ से इस चीज़ को Endorse कर दिया के है अगर Concept की बात की जाए तो यह काफी शांदार Concept है और आइडिया है कि इसमें दो बड़े बड़े टर्बो प्रॉप एंजिन का प्रियोग किया जाएगा जिसके चलते ये लगबग धाई टन तक का पेलोड कैरी करने में सक्षम हो इनिशली प्लान किया जा रहा था कि इन ड्रोन को पार करने के लिए साफरान के आडिडेन एंजिन को ही मौडिफाइ करके यूस किया जाएगा एक्चली ये एंजिन टर्बो शाफ्ट एंजिन से लेकिन आइडिया था कि इनको मौडिफाइ करके एक टर्बो प्रॉप एंजिन बनाया जाएगा और उसी से इस ड्रोन को पार किया जाएगा इंट्रेस्टिंग चीज ये है कि भारत के सभी हेलिकॉप्टर्स इनही एंजिन के उपर बेस्ट है जी हाँ शक्ती एंजिन फ्रेंच आडिडेन एंजिन के उपर ही बेस्ट है और अभी भारत के चारों इंडिजनेस हेलिकॉप्टर्स यानि की प्रचंग, ALH, Roodra और LUH इनही एंजिन के उपर बेस्ट है और यहां से जो डेटा निकल कर आता है वो भारत यूज कर सकता है अनफॉचनेटली ये प्रोग्राम डिले हुआ है और अब इसके उपर जाने वाला एंजिन भी चेंज कर दिया गया है कॉस्ट को बचाने के लिए RDN एंजिन को मॉडिफाई नहीं किया जाएगा बलकि ओफ दर शेल्फ अवेलबल अमेरिकन एंजिन का प्रियोग किया जाएगा इस ड्रोन को बनाने के लिए General Electric के Catalyst एंजिन का प्रियोग किया जाएगा और ये turbo prop engines pusher configuration में install किये जाएंगे लेकिन इस program की सबसे बड़ी परिशानी ये है कि ये चार देशों द्वारा मिलकर बनाया जा रहा है और इन चारों देशों की requirement बिलकुल अलग Germany की तरफ से starting से कहा जा रहा है कि उनको एक ऐसा drone चाहिए जिसमें दो engines हो ताकि एक backup engine हमेशा available हो वही दूसरी और France की तरफ से इस program को criticize किया जाता है और कहा जाता है कि इसको एक काफी heavy aircraft बना दिया गया है जिससे इसकी cost भी काफी ज़ादा बढ़ गई है initially माना जा रहा था कि इस aircraft की पहले उड़ान साल 2024 में हो जाएगी और अब माना जा रहा है कि इसकी पहले उड़ान साल 2025 में हो कि production को लेकर माना जा रहा है कि साल 2025 में ये production में चला जाएगा लेकिन फिर बीच-बीच में news निगल कर आती है कि इसकी पहले उड़ान साल 2027 में हो सकती है वैसे जैसा कि हम लोग वीडियो में अल्रेडी बात कर चुके हैं कि इनिशली आइडिया था कि आडेडन एंजिन्स को ही मॉडिफाई करके इस ड्रोन में यूस किया जाएगा इस वैसे भारत इस प्रोग्राम में काफी जादा इंट्रेस्टेड था और इसी वैसे फ्रांस के इस प्रोपोजल को लेकर भारत रेडी था लेकिन अब जब ये फ्रेंच एंजिन यहाँ पर ड्रॉप कर दिया गया है तो भारत का अब्जर्वर स्टेटस यहाँ पर प्रैक्टिकली एक कस्टमर के तौर पर ही बनता है नए सेटप के साथ में भारत हर तरीके के डेटा को के स्टार्ट से ही देख पाएगा और इसकी परफॉर्मेंस के बेसिस पर अगर भारत डिसाइड करता है कि इस सिस्टम को अक्वाइर किया जाना है तो भारत इस सिस्टम को अक्वाइर कर सकता है ये ड्रोन ठेटिकली MQ-9B की तुलनाम में डबल पेलोड कर सकेगा और इसी वैसे ये देखना काफी interesting होगा कि आने वाले समय में ये project कैसे move करता है और भारत का observer status यहाँ पर भारत को किस तरीके के data का access दिला पाता है इसी के साथ आज के इस वीडियो में रखते हैं के वल इतना ही वीडियो को अधर तक देखने के लिए धाने बाद देखते रहें आल झाल झाल